मैं शिखा शिर्वाबता हूँ, मेरे चैनल टिप्स थेटर में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपके साथ गुलाब जामुन बनाने का बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा कटोरा शक्कर ली है, आप देख रहे हैं, जो मैजरिंग कप होता है, उससे मैंने यहाँ पर 300 ग्राम के करीब मैंने शक्कर ली है, और जितनी शक्कर है उसका डबल आपको पाने डाला है, एक कप शक्कर लेंगे तो आप दो कप इसमें पाने डालेंगे, और बस इस बरतन को मैंने गैस के उपर रख दिया है, और इसकी हमें एक टार की चाशनी बनाना है, शक्कर अच्छी तरह से पिघल चुकी है, आप देख मुश्किल से एक मिनट में ही जो भी मैल है आपको उपर उपर दिखाई देने लगेगा, बस उसे आप चम्मच की सायता से धीरे से निकाल ले, ताकि हमारी जो चाशनी है बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट सी बने, बिल्कुल भी उसमें इस तरह का मैल पना ना हो, तो जितना मुझे ऐसा लगा कि जो भी उपर इसमें मैल दिख रहा था चाशनी में निकाल लिया और बिल्कुल हमारी चाशनी तयार है, एक तार की चाशनी बनाना है, यहां पर मैंने आधा किलो खोवा लिया है, वैसे तो मैंने शौप में गुलाब जामुन का खोवा बोल कर ही लिया इसे ग्रेटर की मदद से ग्रेट कनाब देख रहे हैं, मैंने यहां पर एक ग्रेटर लिया है, और सभी खोवे को हमें कीस लेना है, कीसने से यह सौफ्ट हो जाता है, जितनी अच्छी इसमें एयर जाएगी, उतना ही बढ़िया गुलाब जामुन हमारा बढ़िया पोरस ब अब इसमें आधा किलो खोवा है, तो आपको इसमें डालना है पाँच चम्मच, फाइव टेबल स्पून गेहु का आठा, आप चाहें तो मैदा भी डाल सकते हैं, परन्तु मैं तो हमेशा ही गेहु का आठा डालती हूं, आप देख रहे हैं, फाइव टेबल स्पून मैंने यहाँ पर गेहु का आठा डाला है, दो चम्मच आपको डालना है सूजी, सूजी या रवा दोनों में से किसी भी एक चीज को ले, तो 2 टेबल स्पून मैंने जली है, और 5 चम्मच मैंने गेहु का आठा डाला है, 1 पोर्फ टीस्पून हमें डालना है बैकिंग पाउडर, जादा ना डालें दोस्तों, आधा किलो मावा में वन फोर्थ टीस्पून से जादा बैकिंग पॉडर ना डालें, खुब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें, ताकि जो गेहूं का आटा है, सूजी, हमने जो खोवे में डाली है, सभी कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए, और ख तार की चाशनी रखें, और चाशनी को उतार दिया है मैंने गैस से, और गुलाब जामून बनाने का ये जो हमारा माटेरियल है, इसे मैं खुब अच्छी तरह से हाथों से मसल रही हूँ, कम सकम 3-4 मिनट तक आप इसे बढ़िया अच्छी तरह से मसल लें, जैसे हम चपात तो सभी चीजे आपस में बढ़िया मिक्स हो गई है और ये बिलकुल ही जो डो है, वो बिलकुल ही सॉफ्ट हो गया है, आप एक बार दोस्तों इस तरह से गुलाब जामून बना कर देखें, यकिन मानिए आपको बड़ा ही मजा आएक और बहुत ही अच्छे गुलाब जाम और लंबा करें, तो ये देखें, मैंने इसे इस तरह से शेप दिया है, लंबा शेप दिया है, और आप चाहें तो थोड़ा सा दोनों किनारे से हलका सा नुकीला शेप भी दे दे, बड़ा ही अच्छा लगता है ये शेप दोस्तों, गोल गुलाब जामून तो हम हमेशा ख दिया है मैंने और गैस के ऊपर मैंने रखा यहां पर, मैंने यहां पर तेल का यूज किया है, आप चाहें तो घी में भी तल सकते हैं, तो एक बार तेल में मैंने चेक कर लिया, बहुत तेज गरम तेल में आपको बिलकुल नहीं डालना है, जादा गरम तेल होगा, तो गु बिल्कु서 जो सफेज सफेज से गुलाब जामून होते हैं उत्ते अच्छे नहीं लगते हैं आने धोड़ला झाओ कलर इसले थोड़ा सा दार कलर ही गुलाब जामून का अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छे लगते हैं तो आप देख रहे हैं मैं इस तरह से सभी गुलाब जामुन को गोल्डन करती जा रही हूँ और तल-तल कर बिल्कुल गरम-गरम ही मैंने इसे निकाला है और जो चाशनी है चाशनी भी अभी हल्की गुन-गुनी ही है उसमें मैंने डाल दिया है इस बात का ध्यान रखे कि च ठंडी नहीं होना चाहिए और नहीं उबलती हुई चाशनी होना चाहिए तो चाशनी आप पहले से बना कर रख लें और बस उस गरम चाशनी में आपको एक-एक करके गुलाब जामुन डालते जाना है तलते जाए और तुरंत ही चाशनी के बरतन में गुलाब जामुन को ड बना कर दिखाए हैं, अभी तो ये इतने सारे भी तल रहे हैं, और बस चाशनी में थोड़ा सा साइट करके आप इसे डालते जाएं, थोड़ा सा इसे ज्यादा तलें, अभी थोड़ा सा आप देख रहे हैं, हलका सा पीला पन है, बिल्कुल सुनहरा कलर होना चाहिए, डार्क जामुन को खाने में मज़ा आता है, और इस तरीके से आप एक बार गुलाब जामुन बनाएंगे ना दोस्तों, आपके एक भी गुलाब जामुन ना बिकड़ेंगे, ना खराब होंगे, बहुत ही अच्छे बनेंगे, अंदर तक इसमें चाशनी जाती है, कई बार हम इसमे सूजी और गेहूं का आटा डाला है, इसके करण जो चाशनी है वो अंदर तक की चली जाती है, तो आप देख रहे हैं, जिसमें मैंने गुलाब जामुन की चाशनी रखी, उस कड़ाई में मैं जगह करती जा रही हूं, और जो नए-नए गुलाब जामुन मैं तलती जा रह और जो पहले से डुबे हुए गुलाब जामुन है, उसे मैं किनारे करती जा रही हूं, तो आधा किलो मावा में मैंने कम से कम 50 गुलाब जामुन आपको बना कर दिखाए हैं, तो दोस्तों इसे जरूर बनाए, शेप भी आप लोगों को अच्छा लगे, तो यही शेप बन सकते हैं, और इसे बनाने में, पूरी तैयारी करने में मात्र मुझे 20 मिनट का टाइम लगा है, और इतने अच्छे गुलाब जामुन तैयार होगा है, तो यह देखे, आपको सर्व करके दिखा रही हूं, थोड़े से पिष्टे और बारिक कटे हुए बदाम से मैंने इसे आप चाहें, तो थोड़ा सा हरी लाइची का पौडर भी डाल सकते हैं, और यह बाकी के गुलाब जामुन इसे मैं गार्निश नहीं कर रही हूं, इसे सर्व करते समय ही आप अप अदाम और पिष्टार कुछ भी ड्राइफ्रूट डाले, तो यह तरीका है, गेहू के आंट दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो, तो आपको करना है लाइफ, साथ ही साथ मेरे चैनल टिप्स थीटर को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंड करके जरूर बताएं, कि मेरा यह वीडियो आप लगों को कैसा लगाए